इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक हैं माता पिता श्रीमान रूपचंद जी जैन, श्रीमती कमला जैन, दिनेश जैन, रेखा जैन, दिवेश जैन, दिशा जैन गंगवाल परिवार, प्रवासी मुंबई, निवासी ब्यावर।
नील गगन में अदर हो, शोभित निज में लीन, नील कमल आसीन हो, नीलम से अति नील, सील झील में तैरते नेमि जिनेश सलील, सील डोर मुझ बांध दो, डोर करो मत डील। तीर्थंकर लेनी के मूल नायक एक हजार आठ श्री नेमिनाथ भगवान की। सब बोलो। परम उपकारी संत शिरोमणि आचार्य गुरु विद्या सागर जी महामुनि राज की, पूज्य मुनि श्री एक सौ आठ दुर्लभ सागर जी महाराज की। नमः श्री वर्धमानाय निर्धूत कलिलात्मने सालोकानां त्रिलोकानां यद विद्या दर्पणाय ते। आचार्य समंत भद्र स्वामी की। यहाँ पर हमने पंचसूना से प्रारंभ किया और वो भी शिक्षा व्रतों के अंतर्गत आता है, क्योंकि अभी जिससे मुनि बनने की शिक्षा मिले उसे तो शिक्षा व्रत कहते हैं, आर्यिका बनने की शिक्षा मिले उसे ही शिक्षा व्रत कहते हैं। ऐसे शिक्षा व्रतों को अपन को बार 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 पढ़ेंगे तब अपन एक एक कदम आगे बढ़ेंगे। अभी जैसे आचार्य भगवान ने वहां पर इक्कीस छुल्लज्जी बनाए तो वो सब श्रावक की उत्कृष्ट स्थिति आ गई है ना। अब बस एक दुपट्टा हटा दे तो एलक, उसके बाद में फिर वो लंगोट भी हट जाए तो मुनि महाराज जी। इस प्रकार से एक एक कदम एक एक कदम आगे बढ़ने के लिए चार प्रकार के जो दान होते हैं उनके बारे में बताया था कि किस प्रकार से हम छोटे से दान के द्वारा बड़ा फल प्राप्त कर सकते हैं। जब विश्वास नहीं हो रहा था तो आचार्य समंत भद्र स्वामी ने एक उदाहरण दिया कि जैसे वट का वृक्ष का बीज बहुत छोटा सा होता है, खसखस के दाने के बराबर, और जब उसको सही समय पर भूमि में बो दिया जाए तो वह कालांतर में एक विशाल वृक्ष का रूप ले लेता है। वैसे ही समय पर छोटा सा दिया गया दान आपको कालांतर में बहुत महान फल को देने वाला होता है। चक्रवर्ती भी वो दान नहीं दे पाया। तीर्थंकर जब आदिनाथ भगवान निकले तब, और राजा श्रेयांस और सोम ने पूर्व भव में जो दान दिया था वो याद आया, अरे नवधा भक्ति ऐसी होती है। और बस हे स्वामी नमोस्तु नमोस्तु बोला और तीर्थंकर उसके आंगन में आके रुक गए। पंचाश्चर्य की वृष्टि होने लगी। इस प्रकार से एक छोटा सा दिया गया दान अपन को कहाँ फल देगा आपको ये पता नहीं, लेकिन ध्यान रखना, आचार्य भगवंत यहाँ पर कहते हैं कि अब आगे कि दान कितने प्रकार का होता है, है ना, उसके बारे में बता रहे हैं। तो पात्र और दाता दोनों की ही अपनी अपनी एक मर्यादा बताई, एक सीमा बताई। पिछले विगत दिनों में हमने इसका उल्लेख भी किया कि पात्र कितने प्रकार के होते हैं, दाता के कौन कौन से गुण होते हैं। तो यहां पर भी आपको इस बात को समझना जरूरी है कि बिना एक संहिता होती है अकॉर्डिंग टू आप ला, है ना, कानून का उल्लंघन करेंगे तो हम भी फंस जाएंगे और आप लोग भी फंस जाएंगे। और आज कानून का उल्लंघन हो जाता है। एक संस्मरण याद आ रहा है, उससे अपनी बात प्रारंभ करूं कि एक बार सुषमा स्वराज जब स्पीकर थी, लोकसभा अध्यक्ष, तो नेमावर में आचार्य श्री जी के चरणों में दर्शनार्थ आई। तो आचार्य श्री जी उस समय चुनाव का माहौल था। आचार्य श्री जी ने एक ही प्रश्न किया उनके सामने, ये बताओ कि केवल दो महीने या एक महीने ही आचार संहिता लागू क्यों होती है? क्या उसके बाद में पूरे देश में अनाचार संहिता लागू हो जाती है क्या? आप देखो, जब चुनाव होते हैं तब आचार संहिता लागू होती है, फिर उसके बाद हट गई, इसका मतलब अनाचार संहिता नहीं। नहीं महाराज, ऐसा नहीं है, अनाचार संहिता नहीं लागू होती है। तो फिर आप दो महीने के लिए, इसलिए हमेशा आचार संहिता रहनी चाहिए, ये गुरुजी कहते हैं, तब ही हम साधु साधु रहेगा और श्रावक श्रावक रहेगा। श्रावक अपने कर्तव्य पे पूरा खरा उतरेगा और साधु अपने कर्तव्य पे पूरा खरा उतरेगा। तभी आप देखिए, आज स्वरूप, आचार्य श्री कहते हैं स्वरूप निर्धारण, स्वरूप निर्धारण नहीं होने के कारण अनेक बीमारियां आ गई। बीमारियां, अब जैसे आचार्य श्री जी पहले छुल्लक दीक्षा होती थी तो पिच्छी होती थी, ठीक है, अब क्या देते बोलो? केवल एक मुलायम जो नरम कपड़ा होता है वही उल्लेख मिला, और उसी को ही आचार्य श्री जी ने फॉलो किया कि आगम की, क्योंकि आगम चक्षु साऊ, आगम ही चक्षु होते हैं साधु के। लेकिन आज जिनकी प्रतिमा ही नहीं है, हेलीकॉप्टर में, प्लेन में, सब में चल रहे हैं, लाखों करोड़ों रुपए की जायदाद जिनके नाम से होती है, वो फिर भी पिच्छी हाथ में रखे हुए हैं। बोलो, क्या ये स्वरूप निर्धारण है? आचार्य श्री जी को बहुत पीड़ा होती है इसकी, बहुत पीड़ा, तभी उन्होंने ये जाके एक कदम उठाया। आज लगभग सौ छुल्लक बनने वाले हैं, बनी गए समझ लो, सौ छुल्लक दीक्षाएं हो गई अभी अभी में, देखते ही देखते फटाफट इस प्रकार से। और अभी तो लाइन में लगे, अभी भी ये तो बहुत कम, केवल मात्र जिनकी एंट्री हो चुकी थी या जो एंट्री भी जिनकी थी उनमें से ही बहुत छंटनी हो गई थी तब जाके, नहीं तो अभी फिर पचास लाइन में आने वाले समय में बता रहा था आज ऋतिक कि फिर से मुनि दीक्षा छुल्लक दीक्षा भी और होगी वहीं पर ही। तो इस प्रकार से तो यहाँ पर भी हमें अपनी मर्यादा, हमें अपनी सीमा, योग्यता यह निर्धारण करना जरूरी होता है। आज भी कुछ आचार्य समंत भद्र स्वामी उसी बारे में बता रहे हैं कि वह जो दान का फल है तो आपने वो तो बताया, लेकिन वो कितने भेद वाला होता है? तो बोले चार भेद वाला होता है। इस कारिका के माध्यम से आहारो सदयोरप उपकरणावासियोश्च दानेन वैयावृत्यं ब्रुवते चतुरात्मत्वेन चतुरस्रहा। यह है चार प्रकार के दान की वहां पर भी बताई। आप लोग दस लक्षण की पूजन करते हो ना, बोलो दस लक्षण की पूजा में त्याग में क्या पढ़ते हो? दान चार प्रकार चार संग को दीजिए, धन बिजली उनहार नर भव लाओ लीजिए, उत्तम त्याग कहो जग सारा, औषध शास्त्र अभय आहारा। बस वहां पर औषध दान, शास्त्र दान, आश्रय दान और आहार दान, यहां पर भी उसी को ही प्रकारांतर से बता रहे हैं कि आहार औषधियों हो, आहार दान और औषध दान, देखो विभक्ति तोड़ दी। फिर उपकरणा आवासियों हो, उपकरण दान और आवास दान, दानेन, इस प्रकार से ये दान के द्वारा वैयाव्रत मृते, वैयाव्रत करते हैं। चरु चतुरात्मत्वेन, कौन कह रहा है? ये उनके द्वारा कहा, कहा गया है जो चार ज्ञान के धारी हैं, चार कल्याण जिनके हो गए, ठीक है ना। ऐसे चार ज्ञान के धारी कह रहे हैं कौन को? आप लोगों को। चतुर आप लोग हो। और कितने प्रकार का है? चतुर्स्रहा, यानी चार प्रकार का है। आप लोग चतुरों को बता रहे हैं कि चतुर यानी चतुरत्वा चतुर चतुर आत्मत्वेन, यानी कि चार प्रकार के जो ज्ञान के धारी है वे गणधर परमेष्टि भगवंत हमको बता रहे हैं कि आप आहार दान, औषध दान, उपकरण दान और आवास दान, ये चार प्रकार के होते हैं। इसमें विभक्ति तोड़ने के कारण मैंने पहले सुना था, पढ़ने में अभी नहीं आया, इसमें तो नहीं है, फिर भी ये कि आहार और औषध ये सुधी श्रावक ही देते हैं, ठीक है ना। और आवास दान और उपकरण दान कोई भी दे सकता है, इसलिए दो बार विभक्ति तोड़ी, एक ही लाइन में लिख देते आचार्य समंतभद्र स्वामी, नहीं लिखे, क्योंकि आहार दान और औषध दान केवल सुधी श्रावक उच्च कुल गोत्री जो होते हैं या जो प्रायश्चित आदि पूरे कर लेते हैं वो ही दे पाते हैं। और उपकरण दान और आवास दान और आगे वाले कारिका से भी स्पष्ट हो जाएगा, कल आपको बताएंगे कि किस प्रकार से आहार दान में श्रावक और औषध दान में श्राविका, ठीक है ना। तो श्रावक और श्राविका का नाम लिया। अब देखो उपकरण दान में ग्वाला, कौंडेश नाम का जो ग्वाला था वो ग्वाला, तो मतलब ग्वाला कौन था? गाय को चराने वाला था। और, और आवास दान में सूकर, तिर्यंच, मतलब उपकरण दान और आवास दान कोई भी दे सकते हैं। और इसमें एक विशेष बात बता दूं कि आवास दान का दूसरा नाम अभय दान भी है, ठीक है ना। अभी जो अपन ने पढ़ा था औषध शास्त्र अभय आहारा, या आश्रय दान भी इसको बोलते हैं, ठीक है ना। तो अभय दान ज्यादा व्यापक है। और दूसरा उपकरण दान का दूसरा नाम शास्त्र दान भी है, लेकिन उपकरण ज्यादा व्यापक है। समझ में आया? शास्त्र में केवल शास्त्री आएंगे, लेकिन उपकरण में सब आ जाएंगे, पिच्छी, कमंडल और भी मान लीजिए बाजोटा आदि है, या जो महाराज जी के योग्य जैसे पाटा आदि, चौकी आदि अभी उपकरणों में आप लोग दान कर रहे हो, यहाँ पर बढ़ चढ़ कर तखत बन के आ गए, तो ये सब उपकरण दान आदि में आते हैं। इस प्रकार से इन चारों, तो आहार दान चार प्रकार का जो आहार होता है उसका दान करना। चार प्रकार का आहार कौन कौन सा होता है? तो सबसे पहले खाद्य, फिर स्वाद्य, ले और पेय, ठीक है ना। खाद्य में रोटी आदि जो सब्जी आदि सब आ जाएंगे, और स्वाद्य में लड्डू, पेड़ा, बर्फी, कलाकंद, गुलाब जामुन, मिठाइयाँ सब आ जाएगी। फिर उसके बाद में ले, चाटने योग्य चटनियाँ जितनी है सब, और पेय में पीने योग्य, ये आप लोग शुद्ध बनाकर प्रासुक देते हैं। इस प्रकार से ये आहार दान। फिर औषध दान, अब औषधि दान देखो, औषधि दान का बहुत बड़ा, ऋषभ कहाँ गया उसको भी बुला लो। तो औषधि दान का बहुत बड़ा महत्व है, और यहां तक बताया कि आहार दान और औषध दान इस प्रकार से कराया जाता है कि किसी को मालूम भी नहीं चले और हमारा काम हो जाए।
गीत गाते गाके नहीं कि गीत गा गा के ढिंडोरा पीट के चलाए तो वो फिर न तो आपको भी फल देगा और न साधु के लिए फल दायी होगा। इसलिए कभी भी जो दान देते हैं वो इस प्रकार से दे कि मालूम ही नहीं चले। और औषधि दान तो आपको आचार्य श्री जी का संस्मरण सुनाता हूं कि आचार्य श्री जी जब विद्याधर के रूप में थे तो आचार्य ज्ञान सागर जी महाराज जी जो विद्या प्रकाश जी सेठी हैं उनको पूछे कि ये रात में पढ़ता लिखता भी है या सो जाता है, कितने बजे सोता है, कितने बजे उठते हैं। तो देखते थे खिड़की से ब्रह्मचारी कक्ष में, तो रात में ग्यारह बजे तक पढ़ रहे हैं, सुबह चार बजे उठ के अपनी सामायिक ध्यान कर रहे हैं। इस प्रकार से जो भी पाठ देते थे आचार्य ज्ञान सागर जी महाराज जी, दूसरे दिन पूरा का पूरा हूबहू सुना देते थे। आचार्य श्री दिमाग तो तेज था ही और याद भी खूब करते थे, मेहनत करते थे। अब मेहनत करेंगे, अध्ययन करेंगे, उसके लिए दिमाग भी तो चाहिए। तो आचार्य श्री जी ज्ञान सागर जी महाराज जी, सुन रहे हो, विद्याधर ब्रह्मचारी है। और जब फिर मुनि महाराज जी बन गए, उसके बाद में उस समय तो हरि लेते थे, तो सेठ सरसेठ वहां पर भागचंद जी सोनी, अब उनके यहाँ हीरे जवाहरात की क्या कमी, तो स्वर्ण भस्म, सुन रहे हो, स्वर्ण भस्म है आपके, जवार मोरा है, मुट्टा पिष्टी है, ये महंगी जो हीरक भस्म हीरे की जो बनती है, ये उसमें पपीता में बीच में डाल के चला देते, पपीता में बीच में डाल के चला देते। और आचार्य श्री जी भी ज्ञान सागर जी महाराज की एक यानी नंबर की व्यवस्था व्ययवर्ती इस प्रकार की उनको मालूम है, क्योंकि उनको साइट का दर्द रहता था, तो उनकी व्यवस्था उसी हिसाब से उनको क्या चीज़ सूट कर रही है, किस प्रकार से उनकी aaharcharya जो है, क्योंकि बुढ़ापे का शरीर था, तो जो उनको रुचता था, जो उनके लिए शरीर के लिए अच्छा रहता था, क्योंकि आहार दान, देखो शरीर निरोग रहेगा तभी तो धर्म ध्यान निराकुलता से कर पाएंगे। चौबीस घंटा ध्यान में बैठ गए, अब कैसे बैठ गए, मान लीजिए उल्टा सीधा खा लेंगे तो पेट में भी दर्द होता रहेगा और कुछ नहीं कर पाएंगे, न अपना धर्म ध्यान होगा न दूसरे का धर्म ध्यान होगा। इसलिए पहला सुख निरोगी काया। इस प्रकार से हमें निराकुलता से धर्म ध्यान करें ऐसी भावना के साथ में, तो ये अपन को मालूम होना चाहिए, विवेकपूर्ण से करें। फिर उसके बाद में तीसरा है औसत के बाद में उपकरण दान, आप सब जानते हैं, पीछे का मंडल जो मैंने बताया। और आवास दान, कुछ लोग ये कहते हैं मुनि महाराज जी को तो वन में रहना चाहिए, थोड़ा सा इसको भी ले लूं। मुनि महाराज जी को तो वन में रहना चाहिए, उनका काम भवनों में रहने का थोड़ी हो, तो वन में रहने चाहिए। तो एक दान ही कम हो जाएगा आपका। फिर तीन ही दान बताते शास्त्रों में। जो ज्यादा निश्चय वाले, जो ज्यादा पढ़ लेते हैं ना, जो ज्यादा स्वाध्याय करते हैं, उनकी बुद्धि भी वैसी हो जाती है। हाँ, मलजी मलजी, तो वो उनके शास्त्र पढ़ के वो थोड़े से, अब उनकी देखो बोले वो क्या क्यों कहेंगे कि दूर रहेंगे, जंगल में रहेंगे तो दान ही नहीं देना पड़ेगा, कभी चौका लगाना नहीं पड़ेगा, औसत दान देना नहीं पड़ेगा, उपकरण दान देना नहीं पड़ेगा, आवास दान तो मना ही कर दिया उन्होंने कि भवनों में रहे सो मुनि नहीं। बोलो, तो ये एक बहुत बड़ी, ये हमारे भोले भाले श्रावकों को बिचकाने की और उनको तोड़ने की एक साजिश है। इसलिए इससे आप लोग बचें, अपने आप को भी बचाएं। और यहाँ पर और फिर एक बात और बताएं, उन्होंने कहा उद्दिष्ट का दोष लगता है, ठीक है ना। आजकल तो उद्दिष्ट भोजन करते हैं सारे मुनि महाराज, क्योंकि उनको चौका लगाना ही नहीं ना। जिसको चौका नहीं लगाना है वही ये बात बोलेगा, जिसको लगाना वो कभी नहीं बोलेगा। तो उद्दिष्ट के अंदर तो ऐसा होगा कि अगर हम कहें तो उद्दिष्ट हो जाएगा कि मेरे लिए ये बनाओ, तो उद्दिष्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है? फिर दूसरा, चौके में जितनी चीज बनाते हो बस महाराज जी के लिए बनाई आपने, तो महाराज जी को दो, बाकी फेंक देते हो क्या? बोलो ना, तो हाँ बोलो। <laughs> इसके बाद में एक और विडंबना, औषध दान के साथ में भी। अब औषधि दान तो ऐसा हो जाएगा कि मान लीजिए महाराज जी को जो बीमारी हुई, पहले उस श्रावक को भी होना चाहिए। वही बीमारी मान लीजिए किसी को जुकाम हो रही है तो पहले श्रावक को जुकाम होगी, तब वो उकाली बनाएगा और फिर महाराज जी को चला सकता है, नहीं तो उद्दिष्ट का दोष लगेगा, क्योंकि महाराज जी को ही जुकाम है, श्रावक को तो थी नहीं। बोलो। एक और कि अब वही वृत्ति चल रहा है ये शिक्षा व्रत, तो हंसी आती है उन लोगों की बातों में। वो कहते हैं कि अगर तेल लगाते हैं तो लेपाहार का दोष लगता है। क्या बोलते हैं? पहले बात तो वो एक इंद्रियों में होता है, <laughs> पंच इंद्रियों में नहीं। पहली दूसरी बात यह है कि लेपाहार तो फिर ऐसा है, जब महाराज जी आहार के लिए जाएंगे दस से ग्यारह के बीच में या साढ़े नौ से साढ़े दस के बीच में, तो एक आदमी दो आदमी आहार कराओ और तीन आदमी पीछे से तेल लगाओ, क्योंकि उनके मालिक कमर में दर्द है या पाँव में दर्द है तो उसी समय लगा सकते हो। आहार का तो वही एक घंटा है बस, बाकी समय आप तेल भी नहीं ला सकते हो। तो ये सब ज्यादा अजीर्णता है स्वाध्याय की। अपने मन में किसी प्रकार का कंफ्यूजन न रखें। ये जिनको देना नहीं होता या जो बहाने, वो तो ऐसा ही होता है कि न तो सोमन तेल होगा और न राधा, बोलो हाँ, कभी नहीं होगा। इस प्रकार से अपने आप को बचाएं। ये आज बहुत ज्यादा हो रहा है, मुनियों को देखकर मुंह फेर लेते हैं।
और उन्हीं की भाषा में अन्य लोग भी, क्योंकि वो लोग तो यानी उनको तो प्रभु की पूजा भी दो चावल आदि से करना है, हे बुद्धि से करो, पुण्य बंद हो जाएगा तो सोने की बेड़ी और लोहे की बेड़ी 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 है। इस प्रकार के उपदेश देकर क्या कमा रहे हैं और कहाँ जाएंगे, ये सब आगम के अनुसार नहीं है। वो पढ़ते तो लाइन तो यही है, गाथा तो यही पढ़ेंगे, लेकिन टीका अपनी मन मर्जी कर देते हैं। बाण क्या दुकान आपकी हो सकती है, गुरुजी बोलते हैं दुकान आपकी हो सकती है, लेकिन दुकान के ऊपर माल आपका हो सकता है, लेकिन दुकान के तराजू और बाट आपके नहीं चलेंगे, घर के नहीं चलेंगे। वो तो जो आगम के तराजू बाट है उसको चलाओ। कुछ लाइनें अंडरग्राउंड कर देते और कुछ अंडरलाइन करते। हाँ, तो ऐसे स्वाध्याय से तुरंत मुंह मोड़ लेना, नहीं करोगे तो फिर भी साधु के पास आते रहोगे और करोगे तो भटक जाओगे। वो आचार्य कुंद कुंद के शास्त्र को नीचे ही नहीं रखते, लेकिन उसके अलावा और कोई नहीं पढ़ते वो कुंद कुंद के। तो ये भी बताऊंगा आपको कल, अभी तो समय हो रहा है। तो इस प्रकार से ये अपना जो है चार प्रकार के आज दान की चर्चा कही। अपने जीवन का कल्याण करें, इसी परम पुनीत भावना के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। बोले अहिंसा परमो धर्म की। आचार्य गुरुवर विद्यासागर जी महामुनि। रत्नगण श्रावकाचार की बात चल रही है और उसमें भी वैयावृत्ति शिक्षा व्रत है, जिससे हमें आगे बढ़ने की शिक्षा मिले, उन व्रतों को कहते हैं शिक्षा व्रत। समझ में आई? मुनि महाराज जी बनना है तो मुनि बनने की शिक्षा मिले, और आप सब महिलाएं बैठी इतनी, तो महिलाओं को आरी का माता जी बनना है तो माता जी बनने की शिक्षा मिले, उसको बोलते हैं शिक्षा व्रत। ऐसे शिक्षा व्रत जो उसमें भी वैयावृत्ति यानी अतिथि संविभाग का वर्णन यहाँ पर हम कर रहे हैं पिछले दिनों से, जिसमें मुख्य रूप से दान के बारे में बताया और चार प्रकार के दान चार संघ को दीजिए। आप लोग पूजा में पढ़ के अभी आए है ना, तो इस प्रकार से दस लक्षण पूजा में पढ़ते हो। चार प्रकार का दान कौन कौन सा होता है? आहार दान, औषध दान, हाँ, बहुत बढ़िया। तो उपकरण दान भी बोलते हैं। शास्त्र दान का दूसरा नाम क्या है? और आवास दान का दूसरा नाम क्या है? अभय दान, है ना। अभय दान बोलो चाहे आश्रय या आवास दान बोलो, ये नाम है। इतना अपन ने कल पढ़ा था। दान के संस्कार बहुत गहरे होते हैं, संस्कारों का कितना महत्व होता है देखो, और वो कब उद्घाटित हो जाए कोई पता नहीं। आज जो अभी आप बैठकर यहाँ पर प्रवचन, हमने कहा है ना कि आप लोग और आप लोगों की भी भावना, कुछ लोग बिना कहे ही दर्शन के भी भाव आप लेके इतना दूर दूर से आए, फिर उसके बाद में कुछ वाणी मिल जाए महाराज जी की, ये भावना भी रखते हैं, और फिर उसके बाद में कुछ उनकी अंजलि में देने को मिल जाए, ये भी भाव आप लोग रखते हैं। ये सब पूर्व में आपने दान दिया, उसका प्रभाव है। समझ में आया? संस्कार कभी धूमिल नहीं होते। दही होता ना, दही जमाया, आप दही के बर्तन में पूरा उसको पहुंच भी लो, है ना, फिर से उसमें दूध डाल देना, क्या होता है? बस यही तो संस्कार हैं जो आपने पहले कभी मुनि महाराज जी के दर्शन किए, पहले कभी आपने उनको दान दिया, कभी उनकी वाणी सुनी। इसलिए कभी भी एक होता है कहने के बाद आपके भाव बनते हैं। इसलिए हम भी यही चाहते हैं। जैसे मान लीजिए हमने प्रातः काल में ही आपको थोड़ा सा हिंट किया कि आपको जाना तो जल्दी था और अभी भी जाना ही है, लेकिन थोड़ा सा भी यदि आपके अंदर में वो संस्कार जैसे अभी वाणी के डल गए, ये कब काम आएंगे कोई पता नहीं है। हाँ, राजा श्रेयांश का उदाहरण भी आपने सुना है और यहाँ पर दूसरा उदाहरण भी दे रहे हैं। श्री कृष्ण भीम का उदाहरण देखो, कैसे बलिष्ठ थे भीम। तो मैं बोल रहा था कि भीम जो है इतना बलशाली, अर्जुन को तो फिर भी तीर कमान रखना पड़ता था। क्यों? भीम को कुछ जरूरत नहीं है, उसको तो जो चीज सामने नजर आई उसी से ही, और नहीं तो पिल्लर ही उठा के फेंक देगा, और नहीं पेड़ ही उखाड़ के उसके ऊपर डाल देगा। इतना बल कहां से आया? उसने पूर्व भव में वैयावृत्ति की थी, इसलिए इतना बल आया। यही तो, यही दान का प्रभाव है, चाहे वो भीम हो चाहे बाहुबली, एक साल तक, एक वर्ष तक, एक युग में निराहार उपवास किए खड़े रहे। बोलो बाहुबली में कहाँ आया इतना बल, कहाँ से? नाम ही बाहुबल, जिसके, जिसके बल के आगे कोई नहीं टिक पाए। <laughs> चक्रवर्ती भी, हाँ बैठ जा चुपचाप, कुछ नहीं, भरत भी रह गया। तो ऐसे बाहुबली में भी बल आया वैयावृत्ति के कारण। और श्री कृष्ण श्री कृष्ण ने तो तीर्थंकर प्रकृति का भंग कर लिया। बोलो, औषधि दान के प्रभाव से, वैयावृत्ति के प्रभाव से उन्होंने तीर्थंकर प्रकृति का भंग कर लिया। इस प्रकार से अभी आएगा इसमें, आज आचार्य भगवान खुद बता रहे हैं, लेकिन कई बार उसके पहले कि यह गाथा अपन ले, उससे पहले मैं बताऊं कि चार दान अपन जो है करते हैं। यदि मान लीजिए कई बार ऐसा होता है कि एक व्यक्ति है, बहुत सुंदर है दिखने में, पढ़ा लिखा भी है, बुद्धिमान भी है, निरोग भी है, लेकिन बोलो सब कुछ है उसके पास में, सुंदर है, पढ़ा लिखा है, बुद्धिमान है, है ना, निरोग भी है, स्वास्थ्य भी अच्छा रहता है, लेकिन पैसा नहीं है, दरिद्री है। इसका मतलब उसने अपने जीवन में पहले कभी आहार दान नहीं दिया। आहार दान दे तो दान दानात भोग, मैंने बोला ना परसों कारिका कि दान से भोगों की प्राप्ति होती है। दान नहीं दिया इसलिए उसको भोगों की प्राप्ति नहीं हुई। दूसरा एक व्यक्ति है उसके पास में जिसके पूर्वज खूब संपत्ति वाले, खूब पैसे वाले, और वर्तमान में भी खूब अच्छा उसका बिजनेस व्यवसाय फैक्ट्रियां चल रही है, निरोग भी है, पढ़ा लिखा भी है, लेकिन प्रति समय खाते पीते उठते सोते जागते खाली उसको डर बना रहता है, भय बना रहता है। बोलो, क्योंकि उसने पूर्व में अभयदान नहीं दिया, इसलिए उसके भीतर में भय बना हुआ है। पूर्व में यदि वो अभयदान देता, आवास दान देता, तो कभी भी उसको आश्रय दान देता तो कभी भी उसको डर नहीं रहेगा। चाहे कहीं जंगल में भी बैठ जाएगा, रात में भी हम ऐसे ही बैठ जाते हैं नदी के किनारे, तो भी कोई नहीं। क्यों? क्योंकि पूर्व में उसने इस प्रकार का किया होगा। फिर उसके बाद में एक व्यक्ति है, बहुत पैसा दिया, पैसा है, अपार पैसा है, यानी लक्ष्मी इतनी है कि संभाले नहीं संभल रही है, खूब आ रहा जा रहा है, कोई उसके पास में भय भी नहीं है, विद्वान भी है, पढ़ा लिखा है, विद्वान है, पर हमेशा रोगी बना रहता है, स्वस्थ नहीं रहता। मूंग की दाल भी खाता है, लू की रोटी भी खाता है, तो पचती नहीं है, वो भी बच जाती है। बोलो, उसने पूर्व में औसत दान नहीं दिया, इसलिए ऐसा हो रहा है। यदि औसत दान देता तो उसको ये हालत प्राप्त नहीं होती। फिर तो बाहुबली, अभी देखो ना, भीम श्री कृष्ण उदाहरण दिए हमने आपको। फिर उसके बाद में अगला एक व्यक्ति है, वैभव संपन्न है, निरोग है, लेकिन दिन रात अध्ययन करने के बाद भी कुछ याद नहीं होता है उसको। खूब पढ़ता है लेकिन याद नहीं होता है। बोलो, क्योंकि पूर्व भव में उसने कभी शास्त्र दान नहीं दिया, इसलिए उसको कभी याद नहीं होता है। इसलिए इन चारों दानों को आप लोग आज धुलिया वाले हो, चाहे और आसपास के सभी लोग हैं यहाँ पे, कुसुम्बा वाले भी महाराष्ट्र से तो यहाँ जुड़ा हुआ ही है, महाराष्ट्रीय है। तो आप लोग इन चारों दानों को सही समय पर, काले शब्द आया, काल के अनुसार जिस समय जो दान की आवश्यकता है वो करेंगे तो आपका यह जीवन संस्कारवान बन जाएगा। और संस्कार तो आप जानते ही है, एक बार पानी होता है ना, पानी, देखो संस्कार कैसे होते हैं जीवन में। तो पानी का एक बार पानी डल गया आंगन में, अब सूख गया, बिल्कुल सूख गया है, लेकिन दोबारा जब कभी पानी डालोगे तो वो जो पहले से पानी के जो दाग बने हुए हैं उसी धार में वो बहेगा। इसको बोलते हैं संस्कार। क्यों? क्योंकि उसमें वही संस्कार है कि इधर जाना है। इस प्रकार से हमारे जीवन में भी ये संस्कार हमको डालना है, तभी हम अपने इस जीवन को आगे बढ़ा सकते हैं। आज आचार्य भगवान एक कारिका के माध्यम से, देखो ये भी रत्नकर्ण श्रावकाचार्य की ही एक विशेषता, अनूठा ग्रंथ है ये, बिल्कुल बेजोड़, कि इसमें नाम लेकर बताया गया है ना, व्यक्तियों के नाम लिए और नाम लेकर कहा इसमें ये ये व्यक्ति प्रसिद्ध हुए, चाहे वो सम्यक दर्शन के आठ अंग हो, चाहे वो पांच पापों में प्रसिद्ध हुए हो, चाहे वो पांच पापों के त्याग में व्रतों में प्रसिद्ध हुए हो। और आज चार दान की बात आई तो उसमें भी आप देखिए वहां पर अहिंसा व्रत के लिए किसको याद किया? कोई बहुत बड़े सेठ साहूकार को याद नहीं किया। बोलो, हाँ, यमपाल चांडाल को, चांडाल है लेकिन ये अनूठा ग्रंथ है बिल्कुल। इसी प्रकार से व्रतों में भी, पूजा आदि में, पूजा में किसको याद किया? कोई बहुत बड़े आप जैसे नहीं कि खूब बड़े बड़े द्रव्य की थाल सजा सजा कर ला रहे हैं, भेटे प्रमोद मत है, हाँ, केवल मात्र एक मेंढक छोटा सा। इस समंतभद्र स्वामी की अपनी एक बहुत बड़ी एक, यानी जिसको कहेंगे उनकी सोच है, उस सोच का कमाल है कि हर व्यक्ति में सुधरने का अवसर है, बस आपको देखना है कि मैं कब सुधर सकता हूँ। What do you want. जब आप चाहेंगे, जब जागे तभी सवेरा हो जाता है। इसी प्रकार से आज समंतभद्र स्वामी इस कारिका के माध्यम से चार दानों में कौन-कौन प्रसिद्ध हुए। कल मैंने बताया था कि विभक्ति तोड़ने का कारण कि आहार और औषधियों, यानी आहार और औषध को अलग रखा और फिर उपकरण और आवासियों यानी उनको अलग किया, तो उन दोनों को, इसका मतलब यहाँ समंतभद्र स्वामी अब स्वयं अगली कारिका में इसमें समझ में आ जाएगा आपको कि आहार दान और औषध दान हर कोई नहीं दे सकता। वो सुधी श्रावक दे सकता, विवेकवान दे सकता है, ज्ञानवान दे सकता है, क्रियावान दे सकता है, जो सम्यक दृष्टि है वो दे सकता है। इस प्रकार बहुत सारे उसमें होते हैं विकल्प। इस प्रकार से यानी वह आहार दान की यानी योग्यता पात्रता होनी चाहिए, उच्च कुल में जन्म होना चाहिए, हर कोई नहीं दे सकते, ठीक है ना। और उपकरण दान और औषध आवास दान कोंडेश ग्वाला दे रहा है तेरे और सुकर तिर्यंच दे रहा है। तो इसलिए हाँ, कई बार आप लोगों के मन में प्रश्न आ जाता होगा, अरे वो तो यानी जो है ना खटीक है और उससे इस प्रकार से जो है ना महाराज जी वहां पर करवा रहे थे, तो कुछ नहीं। क्यों? क्योंकि ये दोनों दान कोई भी कर सकता है। इस प्रकार से यहाँ पर ये गाथा अपन कारिका लेते हैं, फिर उसकी जितना आगे बढ़ पाएंगे उतना देखते हैं। श्री सेन वृषभ सेने कोंडे सह सुकरश्च दृष्टान्ता वैयावृत्यस्य ते चतुर्विकल्पस्य मंतव्यः। यानी व्रत वैयावृत्ति के ते ये चार विकल्प में चार लोग प्रसिद्ध हुए हैं, है ना। कौन कौन? श्री सेन वृषभ सेने यानी वृषभ सेना। तो श्री सेन जो है नाम का जो ब्राह्मण था वह आहार दान में प्रसिद्ध हुआ। फिर वृषभ सेना यह औषध दान में प्रसिद्ध हुई। फिर कोंडेस है, कोंडेस नाम का जो ग्वाला था वह उपकरण दान या शास्त्र दान में प्रसिद्ध हुआ। सुकरश्च और सुकर यह अभय दान में, आवास दान में, है ना, प्रसिद्ध हुआ। कल भी मैंने बताया था, देखो संतशालाएं बनती है बड़ी बड़ी, अगर ये कहेंगे कि केवल मुनि महाराज तो जंगल में रहते हैं, तो फिर संतशाला के लिए दान, आवास दान ही अलग हो जाएगा। समझ में आ रहा है? इसलिए ऐसा मत समझ लेना कि मुनि महाराज जो है जंगल में वन में रहे तो मुनि महाराज और भवन में रहे तो मुनि महाराज नहीं। ये थोड़े से ज़्यादा स्वाध्याय का प्रभाव है, इसलिए ऐसा स्वाध्याय से थोड़ा सा अपने आप को कीप डिस्टेंस, दूरी बना कर रखना। हाँ, क्योंकि उनको दान देना नहीं और आज तक दिया नहीं है, इसलिए ऐसे कार्य करते हैं। तो यहाँ पर अपन श्रीसेन जो ब्राह्मण है उसकी कथा, राजा था राजा श्रीसेन। अब देखो ये भी एक बात है कि पूर्व काल में, क्योंकि ये तो आदिनाथ के बाद ही हुए ना समंतभद्र स्वामी, उन्होंने राजा श्रेयांश को याद नहीं किया, जबकि आहार दान में कौन प्रसिद्ध हुआ बोलो? बच्चा बच्चा बोल देगा, कौन प्रसिद्ध हुआ? राजा श्रेयांश। लेकिन ये आचार्यों की शैली होती है कि उनको तो सभी जानते हैं, समझ में आ रहा है, जिसको नहीं जान रहे उसको भी तो बताना है, नहीं बताना है। और फिर राजा श्रेयांश जो है वो दान तीर्थंकर कहलाया। दान तीर्थंकर का प्रवर्तन, दान का प्रवर्तन किया, इसलिए दान तीर्थंकर कहलाए। और श्रीसेन राजा आगामी तीर्थंकर हुए। शांतिनाथ भगवान का पूर्व भव, दस भव पहले उन्होंने दान दिया था, तब जाके वो शांतिनाथ तीर्थंकर हुए। और देखो एक और हमारा इसमें जो विचार या चिंतन गया कि शांतिनाथ भगवान अद्भुत हैं। आप लोग शांतिनाथ विधान करते हो, सबसे ज्यादा विधान वही होता है। हाँ, भले अशांति मिटे चाहे नहीं मिटे, लेकिन फिर भी शांतिनाथ भगवान का विधान तो कोई भी जन्म मरण परण कुछ भी होए, किसी का ब्याह है तो शांतिनाथ विधान, किसी का पुण्य स्मृति है तो शांतिनाथ। इसलिए क्यों? क्योंकि वे तीर्थंकर तो थे ही। अन्य तीर्थंकर के बारे में मैं ये नहीं बोल रहा हूं कि तीर्थंकर अन्य जो है कोई कमजोर है, सब तीर्थंकर अपने आप में परिपूर्ण होते हैं, लेकिन ये तीर्थंकर चक्रवर्ती, कामदेव और तीर्थंकर एक नहीं तीन तीन पद के धारी थे। पारसनाथ भगवान की खूब मूर्तियां मिलेगी, लेकिन फिर भी विधान शांतिनाथ होता है वहां पर भी। आप देखिए वहां पर भी क्यों? क्योंकि इन पर कोई उपसर्ग नहीं हुआ। बोलो, महावीर भगवान पे उपसर्ग हुआ, पारसनाथ पे हुआ, आदिनाथ पे भी पूर्व में, हाँ, लेकिन इन पर कोई नहीं। तो इस प्रकार से इनका पुण्य थोड़ा सा तगड़ा ही कहा जाएगा। वैसे देखो पुण्य के अनुभाग भी सबके अपने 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 अलग अलग तो होते हैं ही, ऐसा तो है नहीं, तो उसमें भी तो सभी जीवों के अपना अपना पुण्य। तो यहाँ पे भी वृषभ सेन जो राजा हुए हैं वे यानी पूर्व भव में दान दिए। अब समय तो आज पूरा हो रहा है इसलिए अपन देख लेते हैं, ये एक कहानी ले लेते हैं, बाकी तीन फिर बाद में हो जाएगी। कि वहाँ, अ, मलय देश में रत्नपुर, रत्न संचयपुर नाम का एक नगर था, उसमें राजा श्रीसेन थे। उनके जो रानी थी, दो रानियां थी, सिंह नंदिता और अनिंदिता, ये दो रानियां थी। उनसे इंद्र और उपेंद्र दो पुत्रों की प्राप्ति हुई। फिर उसी नगर में सात्यकी ब्राह्मण रहता था। वो ब्राह्मण के जम्बू नाम का पुत्र और सत्यभामा नाम की पुत्री थी। पाटलिपुत्र नगर, दूसरे नगर में, ये तो रत्न संचयपुर की बात हुई। अब पाटलिपुत्र नगर जो है वहां पर रुद्र भट्ट नाम का एक ब्राह्मण रहता था, वेद पाठी, और वो अपने बालकों को वेद पढ़ाता था। वहीं दासी पुत्र कपिल वो भी रहता था। वो क्या करता था, सुन सुन के ही याद हो गया। मतलब जैसे प्रवचन चल रहे हैं और बाहर में कोई सुन रहा है, ठीक है ना, तो उसे भी पूरा वेद सुन सुन कर याद हो गया। जब रुद्र भट्ट को मालूम चला कि इसे वेद याद हो गया तो और इसमें पात्रता तो है नहीं, दासी पुत्र था, तो उसको बाहर निकाल दिया और, और उस नगर से बाहर निकाल दिया तो वो रत्न संचयपुर में आ गया। अब वेद का ज्ञाता था, जनेऊ वगैरह पहन ली उसने और सत्यभामा किया विवाह उससे कपिल से हो गया। लेकिन वो एक विट पुरुष था और क्या होता है, जैसे उनकी चेष्टाएं अलग ही तरह की के होती होती है, जो जिस कैटेगरी का इंसान होगा ना, जैसे आप लोग सब जैन लोग यहाँ बैठे हुए हैं तो आप लोगों का स्टैंडर्ड दूसरा रहेगा, है ना, और दूसरे जैसे लोग रहेंगे तो उनका स्टैंडर्ड अपना अलग रहता है, रहन सहन जिसको बोलते हैं। तो वो सत्यभामा इसके साथ में जब रहती थी, अब पति हो गया वो तो, तो वो समझ तो गई कि ये ब्राह्मण नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि इसकी जो कुचेष्टाएं हैं वो चेष्टाएं ऐसी है जो एक सभ्य पुरुष की नहीं है, एक असभ्य पुरुष की है। अब कालांतर में वो रुद्र भट्ट तीर्थ यात्रा करता हुआ रत्न संचयपुर में आया और रत्न संचयपुर में जैसे आया तो कपिल तो उसको पहचान गया। अब उसको धीरे से अपना मित्र बोल के और अपने घर में रख लिया और अपने सत्यभामा से बोला कि ये मेरे मित्र हैं, इनका ध्यान अच्छे से रखो, ये करो। अब रुद्र भट्ट, तो रुद्र भट्ट जो था वो वे, वेद पाठी था।
तो ठीक है, उसको अच्छा भोजन कराने लगी सत्यभामा और अच्छा उसको स्वर्ण वगैरह दान करने लगी, खूब दान उसको दे और खूब अच्छे से भोजन कराए। अब अच्छा दान और अच्छा भोजन दे तो आदमी अपना तो हो ही जाता है, अपना हो जाता है, फिर तो उससे मन की बात भी निकाल ली जाती है बाद में तो। और वैसे भी बताया गया कि चार कसायों में चार वर्ण होते हैं ना, उन चार वर्णों को चार कसायों में भी बांटा गया है। जैसे वैश्यों में माया ज्यादा होती है, ठीक है ना, और क्षत्रियों में मान, थोड़ा सा कुछ कह दो तलवार बस जेब में से निक-, उससे, अ, मयान से बाहर निकाल लेंगे। और ब्राह्मणों में लोभ होता है, जो ब्राह्मण होते हैं उनमें लोभ होता है, और शूद्र जो होते हैं उनमें गुस्सा, क्रोध ज्यादा होता है, ठीक है ना। तो इस प्रकार से वो ब्राह्मण तो था ही, तो उसको अब अच्छा स्वर्ण मिल गया और अच्छा भोजन मिलने लगा। तो एक दिन सत्यभामा धीरे से पूछती है कि आपके शील और स्वभाव तो इसमें बिल्कुल भी नजर आते नहीं आते, जो मेरे पतिदेव हैं उनमें बिल्कुल भी, आप सच सच बताओ कि ये कौन है। अब रुद्रभट्ट को मालूम था ही, बोले ये तो चेटी का पुत्र, मेरा दासी का पुत्र है। मेरी दासी का पुत्र इतना सुनते ही उसने उसको छोड़ा और जो रानी थी सिंह नंदिता उसके पास आई कि मेरे साथ में इस प्रकार से धोखा हुआ है और मैं इसके साथ में अब नहीं रहूंगी, उसके, उसको छोड़ दिया और वह सिंह नंदिता की शरण में आ गई। सिंह नंदिता रानी ने बोला कोई बात नहीं, तुम मेरे पास में रहो, तुम्हें किसी प्रकार का कोई कष्ट नहीं होगा। एक बार अर्क कीर्ति और अमित गति आचार्य आए उनके नगर में, तो श्रीसेन महाराज ने, श्रीसेन राजा ने जो है उनका अच्छे से भक्ति से परिधान किया। सिंह नंदिता और अनिंदिता जो नारायणी थी उन्होंने भी आहार दिया। आहार दान के प्रभाव से उत्तम भोग भूमि का उनको प्राप्त हुई। और इसने जो ये, अ, आपकी सत्यभामा थी उसने अनुमोदना की दूर से। इस प्रकार से उस दान के प्रभाव से ये सभी उत्तम भोग भूमि को प्राप्त हुए, क्योंकि जो दान की अनुमोदना करता है और दान देता है वह इसी प्रकार से उत्तम भोग भूमि को प्राप्त होता है। समय अपना हो रहा है। एक, अ, संस्मरण आपको बता दें कि दान का देखो किस प्रकार से प्रभाव होता है, या एक यानी हाइकू सुना देते हैं कि आचार्य श्री जी का हाइकू कि तरण कहाँ, तरण कहाँ, ये पांच अक्षर वितरण के बिना, वितरण के बिना तरण नहीं है। तो तरण कहाँ, वितरण के बिना भूयो मरण। यदि मान लीजिए हम देंगे नहीं तो हमारा बार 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 मरण होता रहेगा। भूयो मरण भूयो मरण, इसलिए बार बार हमारा मरण न हो, क्योंकि जो देता है वो देवता है और जो रखता है वो राक्षस।
जो देता है वो देवता है, जो रखता है वो राक्षस है। अपना किया और अपना दिया ही साथ जाता है, किसी दूसरे का किया और दूसरे का दिया कभी साथ नहीं जाता है। इसी भावना के साथ बोलिए अहिंसा परमो धर्म की, आचार्य गुरु और विद्या सागर जी महामुनिराज की। रत्न कर्ण श्रावकाचार की कारिकाओं के माध्यम से आगे बढ़ने, श्रावक किस प्रकार से एक एक कदम आगे बढ़ सकता है, ऐसे शिक्षा व्रतों के माध्यम से अपन अध्ययन कर रहे हैं। एक युवक साधु चरणों में पहुंचा और साधु चरणों में पहुंचकर बोलता है कि भगवान जीवन का मूल्य क्या है, जीवन का मूल्य क्या है? बोले जीवन का मूल्य मैं तुम्हें बाद में बताऊंगा, तुम एक काम कर, उनके पास में एक चमकीला सा पत्थर था, वो पत्थर दिया और उस पत्थर को देकर बोले कि जा इस पत्थर का मोल पूछ कर आ। लेकिन मोल पूछना, इसको बेचना नहीं, किसी को देना नहीं, केवल इसका भाव, इसका मोल पूछना है। अब वो चमकीला पत्थर लेकर चला। सबसे पहले कौन मिलता है? सब्जी का ठेले ही मिलते हैं। तो सब्जी के ठेले वाले से ही पूछा कि भैया मेरे पास में ये एक पत्थर है, इसका क्या मोल? चमकीला जो पत्थर है इसका कुछ विशेष मोल तो होगा। और उसने कहा कि मैं एक बोरी आलू तुम्हें दे दूंगा, एक बोरी आलू मैं तुम्हें दे दूंगा, ये पत्थर मुझे दे दो तभी तो। लेकिन बोले मेरे गुरु ने बोला है इसको बेचना नहीं, मोल पूछना। वो आगे चला एक परचून की दुकान पर, किराना की दुकान पर, और उस किराना की दुकान पर पहुंचकर व्यापारी से पूछा कि भैया मेरे पास में एक ये पत्थर है, इसका क्या भाव, क्या मोल होगा इसका? किराना की दुकान वाले ने देखा उसको अलट पलट के, लेकिन उसको भी लगा कि ज़्यादा विशेष तो नहीं, हाँ लेकिन कुछ विशेष पत्थर है तभी तो ये आया है और इतना चमक रहा है। मैं एक बोरी गेहूं तुम्हें दे दूंगा, एक बोरी गेहूं मैं तुम्हें इस पत्थर, बोले मैं बेचूंगा नहीं, मैं तो केवल बस इसका मोल करने आया हूं। आगे पहुंचा, पीतल के बर्तन बनाने की जो दुकान होती है बर्तन वाले की, उस पर पहुंचा और बोला भैया ये पत्थर है, इस पत्थर का मोल क्या है? उसने बोला मैं दस किलो तुम्हें पीतल दे दूंगा, दस किलो पीतल दे दूंगा। तब उस व्यक्ति को भी लगा कि जरूर इस पत्थर में कुछ विशेष तो है, तभी तो बढ़ता जा रहा है। अब आगे वह चांदी की दुकान पर पहुंच गया, चांदी वाले को पत्थर बताया और उसने भी अलट पलट के देखा, बोले भैया मैं तुम्हें दस किलो चांदी दे दूंगा, दस किलो चांदी दे दूंगा, इस पत्थर को मुझे दे दे। बोले नहीं, मुझे बेचना नहीं है। अभी तो वो सुनार की दुकान पे पहुंचा आगे, जहां सोने का काम भी होता था। एक किलो सोना मैं तुम्हें इस पत्थर के लिए दे दूंगा, ये पत्थर मुझे दे दे, ये पत्थर मुझे दे दे। सुन रहे हो सुधीर जी? अभी उसने दिया नहीं, हाँ अभी उसने दिया नहीं है। उसके बाद में जौहरी बाजार में खूब जौहरी बैठते हैं, वो पहुंच गया जौहरी बाजार में, जहां हीरे जवाहरात का काम होता है, वहां पहुंचा और उस पत्थर को दिया और बोला भैया इस पत्थर का मोल क्या। जैसे ही जोरी ने पत्थर को देखा, बोले जो तू बोलेगा बोल, और वो ही इस पत्थर का मोल। जो तू बोलेगा बोल, वो इस पत्थर का मोल। आप लोगों को कहानी तो पसंद आ रही है और अच्छी लग रही है, लेकिन ये कहानी किसकी है बोलो? नर तन रतन अमोल, इसे पानी में मत डालो, इसे पानी में मत डालो, और पूजन कर लो पुण्य कमा लो, प्रभु के गुण गालो, चलो रे तीर्थंकर लेनी चलो। ठीक है ना? इस प्रकार से नरतन यह मिला है। तब वह व्यक्ति वापस पहुंचता है साधु के चरणों में और साधु को कहता है, भगवान समझ में आ गया कि जीवन का मोल क्या है। उसको पूछने की जरूरत नहीं, साधु तो प्रैक्टिकल करके बता देते हैं कि प्रैक्टिकल देख लो, अपना आप यह है इस जीवन का महत्व समझे। लेकिन हम इस जीवन को केवल मात्र अर्थ को कमाने में और विषय भोगों में उसको लगाने में और गंवाने में ही गुजार देते हैं। पूरा जीवन यूं ही बीत जाता है, यूं ही आता रहा, यूं ही जाता रहा और लाख चौरासी के चक्कर खाता रहा। बोलो, लाख चौरासी के चक्कर खाता रहा। सम्राट सिकंदर जो तेईस वर्ष की उम्र में विश्व विजेता बनने का जिसने इतिहास बनाया, वह जब मरणासन्न था तो उसने अपने परिचारकों और जो मेडिकल स्टाफ था, डॉक्टर्स वगैरह थे, उनसे कहा कि मुझे चौबीस घंटा जीवन दान दे दो, बस चौबीस घंटा मुझे जीवन दान दे दो, क्योंकि चौबीस घंटा में मैं अपनी माँ के पास पहुंच जाऊंगा।
मैं तुम्हें मुंह मांगा इनाम दे दूंगा। डॉक्टर्स बोले आपका शरीर इतना ज्यादा जीर्ण शीर्ण हो चुका है, अब हम इसको बचा, तुम बारह घंटा इसको जीवित रख लो, मेरी माँ को यहां तक लाने तक जीवित रख लो, मैं तुम्हें आधा साम्राज्य दे दूंगा। सारे डॉक्टर्स और परिचित बोले आधा क्या सम्राट, यदि पूरा साम्राज्य भी दे दो तो हम इस बात की गारंटी नहीं ले सकते कि तुम्हें तुम्हारी मां तक हम पहुंचा दें या तुम्हारी मां को यहां तक आने तक तुम्हें जिंदा रख लें। तब सम्राट सिकंदर बोलता है कि मैंने इस दुनिया को, जिसने सारी दुनिया को जीता, वो आज अपने आप से हार गया। जिसने सारी दुनिया को जीता आज वो अपने आप से हार गया। मैं मरूंगा, मुझे कोई गम नहीं, लेकिन मेरे दोनों हाथ खाली निकाल देना, बाहर निकाल देना, दोनों हाथ खाली जो मेरे हैं। मैं मरने के बाद, बोले मर, मरने के बाद जनाजे के दोनों हाथ बाहर निकालना तो कायदे और कानून के विरुद्ध होता है, ऐसा तो नहीं कर सकते। बोले नहीं, यही तो मैं दुनिया को बताना चाहता हूं कि कायदे और कानून का उल्लंघन कर विश्व विजेता बनने वाला सम्राट सिकंदर भी जब गया तो इस धरती से, इस दुनिया से खाली हाथ गया। अब मैं चाहूं भी तो रुक सकता नहीं दोस्त, अब मैं चाहूं भी तो रुक सकता नहीं दोस्त, कारण कारण मंजिल ही खुद बढ़ती जाती है। मैं जितने पांव बढ़ाने की कोशिश करता उतनी ही माटी और धसकती जाती है। मेरे अधरों में गुला है हलाहल काला, मेरे अधरों में गुला है हलाल काला, नैनों में नंगी आमोत मुस्कुराती है। है राम नाम ही सत्य, असत्य सब कुछ, यही ध्वनि कानों से आ टकराती है, यही ध्वनि कानों से आ टकराती है। बस राम नाम सत्य है, लेकिन करें क्या, ये बात मुर्दों को सुनाई जाती है। क्यों पारस जी? <laughs> जिंदों को सुनाए तब तो और काम आए। बोलो, मुर्दों को सुनाई जाती है और मुर्दों को कभी भी सुनाने से लाभ नहीं है। जिंदे की समाधि होती है, मुर्दे की नहीं। जब तक हमारी चेतना, जब तक हमारा शरीर कार्य कर रहा है, इसका उपयोग कर लो। एमबीए बनना सरल है, लेकिन सुन रहे हो, एमबीए बनना सरल है, लेकिन इस जिंदगी को, इस जीवन को एम एल एम ए बनाना कठिन है।
एक है एमबीए और एक है एलएमए। एलएमए का मतलब है life management art, life management of art. इस जीवन की, जीवन को या प्रबंध करने की कला सबको नहीं आती है। चार बात याद रखो तो जिंदगी जीते जी जन्नत बन जाएगी, मरने के बाद तो जन्नत मिलेगी ही, क्योंकि वो तो आप कहीं पे भी जाओ स्वर्गीय ही लगाना है, नाम के आगे स्वर्गीय ही लगेगा कहीं पे भी जाओ, ठीक है ना, ये फिक्स है यहाँ पर। तो इसलिए जीते जी जन्नत बनाना है तो चार बात कौन सी? कि वो चार बातें हैं, जुबान को रखो नरम, जुबान को रखो नरम। इसीलिए तो भगवान ने जीभ में लोच दी है, दांतों को कठोर बनाया है। दांत कठोर है और जीभ मुलायम है, जीभ लचीली है, जीभ मुलायम, ये बोल रही है कि जुबान को नरम रखो। आप देखिए, और वैसे भी क्यों बहना आगे बैठी है, दांत पहले आते हैं जीभ, बोलो दांत पहले जीभ। जब बच्चा पैदा होता है तो जीभ तो हमें जन्म से मिली, दांत बाद में आए, ठीक है ना। तो जीभ हमें पहले मिली है क्योंकि वह जन्म से ही आई है, और जब तक हम रहेंगे तब तक आपके साथ रहेगी। दांत बाद में आए हैं, हमारे भी हिलने लगे हैं, समझ में आई? तो जुबान को रखो नरम और आंखों में रखो शर्म। जुबान को रखो नरम और आंखों में रखो शर्म, और दिल में रखो रहम, दिल में रखो रहम, और जेब को रखो गरम, जेब को रखो गरम, तो आपका जीवन जीते जी यहीं पर जन्नत बन जाएगा, अलग से जन्नत की जरूरत नहीं है। इस प्रकार से अपने जीवन को धन्य करना चाहते हो तो आचार्यों ने बताया, हंसने का नहीं, कि चार बातें अपने जीवन में, चार प्रश्न रोज प्रतिदिन पूछा करो, है ना। हम लोग तो प्रतिदिन यह गाथा महाराज जी भी प्रतिदिन पढ़ते हैं, हम भी, आचार्य श्री जी भी, आचार्य श्री जी मुझसे प्रतिदिन सुनते थे जब उनके साथ रहते थे तब। तो कि मैं कौन हूं, पहला प्रश्न क्या, मेरा क्या है। दूसरा प्रश्न क्या है, मेरा क्या है। तीसरा प्रश्न है मुझे क्या करना है। और चौथा प्रश्न है मैं क्या कर रहा हूं। ये चार प्रश्न प्रतिदिन अपने आप से पूछोगे, जीवन आपका धन्य हो जाएगा। मैं कौन हूं, को हम कि द्रोणाचत्या किम प्राप्य किम निमित्त कह इत्युह प्रतियम नोचे दस्तानेति मतिर्भवेत। अपने बुद्धि में रोज प्रतिदिन इन चार प्रश्नों को रिपीट करो बार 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 बार, मुहुर मुहुर प्रेक्षा इति अनुप्रेक्षा। बारह भावना जो होती है ना, भावना का मतलब ही यही है, बार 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 बार, क्योंकि आपको संस्कार डालने हैं, हमको भी संस्कार डालने हैं। अपने आप को संस्कार जब तक नहीं डालेंगे तब तक अपना ये जीवन धन्य नहीं बनेगा। आज इस जीवन को हम उन्नत करना चाहते हैं, अपने आप को L M A life management का यह फंडा कोर्स करने सीखने के लिए इंदौर से भी बहुत सारे लोग आए हैं, तो आते ही हैं, क्योंकि अब लाइफ मैनेजमेंट कौन सिखाएगा? जो जीने और मरने का तरीका जानता है वही सिखाएगा ना। हाँ, नहीं तो आप शिविरों में चले जाओ, आर्ट ऑफ लिविंग के तो बड़े बड़े शिविर लगे हैं, लेकिन वो खुद ही लिविंग में नहीं है अभी, तो कहाँ से आर्ट मिलेगी बोलो। तो इसलिए जो खुद मस्त है, अरे आप लोग इतनी मेहनत करते हो और एक हाथ से खाते हो, हम लोग कुछ नहीं करते दोनों हाथ से खाते। बोलो, इसी में बोलो, हम मस्त हैं आप मस्त हैं। <laughs> चलो तो चार बातें और दे देता हूं कि घर परिवार में सास ससुर हो, चाहे दोरानी जिठानी हो, चाहे सास बहू हो, चाहे भाई भाई हो, चाहे पिता पुत्र हो, इन चीजों को, क्योंकि देखो व्यापार तो चलेगा बुद्धि से, सुन रहे हो कुसुम बाबू, व्यापार तो चलेगा बुद्धि से, लेकिन घर को बुद्धि से चलाने की कोशिश मत करना। घर चलेगा भावनाओं से, घर चलेगा भावनाओं से। व्यापार में भावना मत लगाना, वहां बुद्धि लगा के काम करना, तभी तुम आगे बढ़ पाओगे बिजनेस में, अन्यथा तुम भावनाओं में बहोगे ना तो वहीं पर वहीं पे अटक जाओगे और नीचे लुढ़क जाओगे। इसलिए व्यापार बुद्धि से चलाओ और घर परिवार में आते ही अपनी भावनाओं का काम लो। चार प्रकार की क्या भावनाएं हैं कि स्टॉप, क्या रोकना है, स्टॉप इज कैलकुलेटिंग. आपको घर परिवार में कैलकुलेटिंग मत लड़ाओ, इन्होंने इतना किया, मैंने इतना किया, ऐसा किया, वैसा किया, ये कैलकुलेटिंग आप वहां लगाओ, यहां नहीं। स्टॉप कंप्लेन, स्टॉप कंप्लेन, है ना, हाँ कंप्लेन। अब हम शिकायत, किसी से शिकायत नहीं करना हमको, शिकायत करेंगे लड़ाई होगी, बोले तो फंसे। ये कहानी है, बाद में सुनाएंगे, अभी टाइम नहीं मेरे पास में। फिर स्टॉप कटिंग, किसी की बात को काटो नहीं, सुन रही है, हाँ। Stop calculating, stop complain, stop cutting, और चौथा है स्टॉप कंपेयर। किसी से कंपेयर मत करो, कंपेयर मत करो। ये चार में यदि आपने विजेता हो गए तो संग में हो, चाहे वन में हो और चाहे घर में हो, चाहे दफ्तर में हो, चाहे श्रावक हो, चाहे संन्यासी हो, सब लोग सुख से रह सकते हैं। कंप्लेन, कैलकुलेटिंग, कटिंग और कंपेयर से हम अपने आप को बचाएं, तभी अपने इस जीवन को हम धन्य कर सकते हैं। धन्य करें इसी परम पुनीत भावना के साथ मैं अपनी इस वाणी को विराम देता हूं। बोलिए अहिंसा परमो धर्म की, आचार्य गुरुवर vidyasagar ji maharaj की।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे माता पिता श्रीमान रूपचंद जी जैन, श्रीमती कमला जैन, दिनेश जैन, रेखा जैन, दिवेश जैन, दिशा जैन गंगवाल परिवार, प्रवासी मुंबई निवासी ब्यावर।